तो आज की वीडियो में दोफतो हम लोग बात करने वाले हैं कि आप Realme P1 and P Pro के अंदर यहां पर call recording को कि तरह फे कर सकते हूँ क्योंकि call recording करना बहुत important होता है जब भी हम किफी बंदे को भी call करते हैं and call recording की बहुत जरूर पढ़ते हैं कभी-कभी तो फिम्पलीफ दोफतो इसको रिकॉर्ड करने के लिए आपको जो भी फेटिंग सुपताने वालों वो आपको करते ही जाना है and आप auto call recording कर पाऊँगी जब भी कोई बंद आपको call करेगा फिम्पलीफे call automatically record होता जाएगा तो यहां पर दोफतो फिम्पलीफे आपको फेटिंग पर क्लिक करना है यह जो three dot है पहले आपको यहां पर आना है डाइल पैट के अंदर and यहां पर three dot पर क्लिक करेंगी उसके बाद यहां पर फेटिंग अंदर जाएगे फेटिंग अंदर जाने के बाद आपको यहां पर एक option देखने को मिल जाएगा call recording का यहां पर क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करने के बाद दोफतों यह जो है ना automatically recording इसको on कर देंगे and always record पर click कर देंगे इतना करने के बाद कोई भी बंदा आपको call करता है तो यहां पर देखिए इसको भी आप on कर दीजेगा तो आपका जो भी contact token वो भी आप select कर सकते हो आप नहीं चाहते कि आपको किफी की भी call recording आए और वो record हो जाए and आप अपनी girlfriend की call recording करना चाहते हो only तो वो आप number save करके यहां पर डाल दीजेगा डालने के बाद आप उफी की call recording जो record कर पाऊगे ठीक है तो यहां पर जो भी call record होंगी वो आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगी ठीक है तो आपको यह नेवर पर reflect करके रखना है यहां पर देखिए आपको delete बगारा नहीं करना and call recording जो आपको file manager के अंदर देखने को मिल जाएंगी जब यह call record होंगी अभी कोई भी call record नहीं किया इसके कारण यह शो हो रहा है मैं यहां पर 198 पर click करता हूँ and यहां पर दोफतों जो इस call को मैं record करता हूँ जब यहां पर record automatically हो गई ठीक है देखिए automatically call recording शुरू हो गई तो इस तरह फिए आप जो है call recording को शुरू कर पाओगे अपने realme p1 and ppro के हंदर